तो दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल career point और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाएं।
कैसे हो आप सभी? career point में आप सभी का स्वागत है। मैं अंशुल आज आपके लिए लेकर आया हूँ डेली करंट अफेयर का नया लेक्चर। तो आज हम पढ़ने वाले हैं 23 जून के जो currentaffairs हैं वो पढ़ने वाले हैं। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। तो पहली न्यूज़ है, नेशनल न्यूज़ है, जो पीएम मोदी ने लॉन्च किया है 50,000 करोड़ की गरीब कल्याण रोजगार अभियान। तो ये एक अभियान लॉन्च किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा टू बूस्ट एम्प्लॉयमेंट एंड जो लाइवलीहुड फॉर माइग्रेंट वर्कर्स। तो ये मेनली जो माइग्रेंट वर्कर हैं, जो एक तरह से जो मजदूर हैं, जो कि प्रवासी मजदूर हैं, उनके लिए ये जो योजना है, एक तरह से अभियान है, ये लॉन्च किया गया है। तो इस अभियान का नाम क्या है? गरीब कल्याण रोजगार अभियान। तो इसमें क्या है कि जो रूरल जो कम एम्प्लॉयमेंट कम रूरल पब्लिक वर्क्स, तो ये ग्रामीण इलाकों में ज़्यादातर इसको वर्क दिया जाएगा। जो ग्रामीण हैं इलाकों में जो मजदूर वगैरह हैं, जो यहाँ पर के माइग्रेंट वर्कर हैं, जो वहाँ से अपने जहाँ पे भी वो काम करते थे वहाँ से वापस उठ करके अपने जो स्टेट्स वगैरह में आ गए हैं अपने घर पे, तो उनके लिए कैंपेन ये चलाया गया है। 67 लाख जो माइग्रेंट वर्कर्स इसमें जोड़े जाएंगे और इसमें 6 स्टेट में ये लॉन्च किया गया है, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड और उड़ीसा। तो by prime minister Narendra Modi on the lines of announcement. तो ये 20 लाख करोड़ का जो पैकेज आत्मनिर्भर भारत का अभियान के लिए लॉन्च किया गया था, तो उसी के अंतर्गत ये गरीब कल्याण रोजगार अभियान लॉन्च किया गया है। तो इसमें नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है? Outlay of this campaign is 50,000 crore. तो 50,000 करोड़ इसका क्या टोटल अमाउंट होगी। And ministry of rural development MORD is the nodal ministry, यानी कि जो इम्प्लीमेंटेशन करेगी मिनिस्ट्री, जिसको जो इसको एक तरह से जो मतलब इसका कार्य करेगी इसके ऊपर, वो कौन होगी? मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट होगी। तो GKRA का मतलब क्या होगा? गरीब कल्याण रोजगार अभियान। तो मिशन है जो मोड इस कैंपेन ऑफ 125 डेज का ये होगा, will cover 116 districts होंगे और मोर देन 25,000 रिटर्निंग माइग्रेंट वर्कर्स के लिए क्या होगा, हर स्टेट से तकरीबन मोर देन 25,000 जो माइग्रेंट वर्कर हैं उनके लिए काम किया जाएगा, उनको काम दिया जाएगा। एक तरह से 125 दिन का ये कैंपेन होगा। और इस कैंपेन के अंदर 25 जो पब्लिक वर्क एरियाज हैं, 25 मतलब कुछ हर तरह तरह के काम हो गए, तो 25 तरह के कामों में लोग जो एम्प्लॉयमेंट किया दिया जाएगा उनको, जो प्रवासी मजदूर हैं तो उनको इनमें सार्वजनिक क्षेत्रों में पहचान की गई है, तो उन कामों की तो उनमें उनको काम दिया जाएगा। तो ये आंकड़ा काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि GKRA के अंदर जो कैंपेन है वो कितने दिन चलेगा, 125 दिन चलेगा। कितने डिस्ट्रिक्ट्स कवर किए जाएंगे, 116 डिस्ट्रिक्ट कवर किए जाएंगे। और कितने माइग्रेंट वर्कर किए जाएंगे हर स्टेट से तकरीबन जो 6 स्टेट है उनमें से हर स्टेट से तकरीबन 25,000 जो माइग्रेंट वर्कर हैं उनको इसमें कंप्राइज किया जाएगा। और 25 जो वर्क एरियाज हैं वो अलग से आइडेंटिफाई किए गए हैं जिसमें उनको एम्प्लॉयमेंट दिया जाएगा गाँव में।
तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट कौन से के यूनियन मिनिस्टर हैं? Narendra Singh Tomar. Minister of state हैं वहाँ के साध्वी निरंजन ज्योति, और जो सेक्रेटरी हैं मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के वो हैं नागेंद्र नाथ सिन्हा। नेक्स्ट न्यूज़ है जो सेंटर ने जो सैंक्शन किया है 190 करोड़ का for augmentation of health care facilities in north east Asia. तो जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं उनमें जो हेल्थ के इश्यूज़ वगैरह को लड़ने के लिए अभी जो मेनली जो कोविड-19 चल रहा है उसके उससे लड़ने के लिए क्या दिया गया है, 190 करोड़ रुपए का एक हेल्थ केयर पैकेज दिया गया है। तो यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट है development of north eastern region के, तो उसके जो यूनियन मिनिस्टर कौन है, डॉक्टर जितेंद्र सिंह है। उन्होंने 190 करोड़ का जो सैंक्शन वगैरह ऑगमेंटेशन किया है वो हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ के लिए जो 8 नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हैं, कौन से कौन से हैं, इनका नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर, सिक्किम, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा। तो इसमें जो सिक्किम है, अगर सिक्किम को छोड़ दे तो इनको जो north eastern state seven sisters भी नाम से जाना जाता है, असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा को। तो ये सेवन सिस्टर के नाम से भी जाने जाते हैं। और जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में अगर हम कैलकुलेट करें तो उसमें 8 आते हैं, उसमें सिक्किम को भी जोड़ लिया जाता है। तो इनके अंदर जो क्या है कि जो मैनेजमेंट ऑफ इन्फेक्शियस डिजीज़ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह है उसको डेवलप करने के लिए जो लोन वगैरह दिया गया है, एक तरह से सैंक्शन किया गया है, जो फंड दिया गया है एक तरह से 190 करोड़ रुपए का। तो इसमें क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ जो ये है डोनियर मिनिस्ट्री है, यानी कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट रीजन की जो मिनिस्ट्री है डेवलपमेंट के लिए, उसने दिया है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को ऑप्शन भी दिया है कि भी वो प्रपोजल कर सकते हैं कि उनको प्रपोजल दे सकते हैं, जो सेंटर है उसको प्रपोजल पहुंचा सकते हैं कि हेल्थ रिलेटेड जो भी उनके प्रोजेक्ट वगैरह चल रहे हैं जिनमें उनको फंडिंग की ज़रूरत है तक 500 करोड़ रुपए तक की, अगर आपको किसी भी स्टेट जो हेल्थ केयर जो रिलेटेड उनका प्रोजेक्ट अटका हुआ है उसमें आपको कोई भी ज़रूरत है तो आप पैसे मांग सकते हैं हमसे, प्रपोजल हमारे पास भेज सकते हैं। तो ये north eastern special infrastructure development scheme है, उसके अंतर्गत ये 500 करोड़ का जो फंड है अलग से बनाया गया है। तो उसके तहत आपको लोन जो फंड है वो दे दिया जाएगा अगर आपको कहीं भी जरूरत है हेल्थ केयर रिलेटेड प्रोजेक्ट में, अगर कहीं पे फंडिंग की आवश्यकता है। तो जो ये नॉर्थ ईस्टर्न क्या है, ये north eastern special infrastructure development scheme है। तो इसमें क्या कहा गया कि जो ये लॉन्च की गई थी 2017 में और ये 100% सेंट्रली फंडेड स्कीम है to provide financial aid to state governments of north eastern region. तो ये क्या है कि जैसे कि नाम से ही पता चलता है कि ये नॉर्थ ईस्टर्न जो स्टेट्स हैं उनके इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह के डेवलपमेंट के लिए क्या किया है, अलग से प्रोजेक्ट जो एक तरह से जो फंड है वो बनाया गया है और ये फुली 100% सेंट्रल के द्वारा फंडेड है। नेक्स्ट है जो CIL है, उन्होंने ज्वाइन किया है नीति आयोग के जो एम है अटल इनोवेशन मिशन, तो उसको इसके तहत क्या किया है, to boost innovation ecosystem in India. तो कोल इंडिया लिमिटेड यानी कि CIL एक इंडियन स्टेट ओन्ड का मतलब हो गया सरकारी जो कोल माइनिंग और रिफाइनरी कंपनी है उसको उसने पार्टनरशिप कर लिया नीति आयोग यानी कि नेशनल जो institute for transforming India है, तो उसकी जो फ्लैगशिप इनिशिएटिव चल रहा है अभी अटल इनोवेशन मिशन, तो उसको इन्होंने ज्वाइन कर लिया है, एक तरह से पार्टनरशिप कर लिया है उसके साथ। To actively support the latter key innovation and, तो इनोवेशन है, इंटरप्रेन्योरशिप है, तो उसके इनिशिएटिव वगैरह में जो पूरे इंडिया में मतलब उसके वो उसको सपोर्ट करने के लिए इसने जो नीति आयोग के एम मिशन है उसके साथ क्या कर लिया है, अपना हाथ मिला लिया है और ये उसके साथ मिलकर के काम करेगा। तो अकॉर्डिंग टू the जो SOI है उसके द्वारा साइन किया गया, जो दोनों के बीच में जो एक तरह से एग्रीमेंट साइन किया है पार्टनरशिप का, तो उसमें जो पार्टनरशिप है वो क्लासीफाइड है as per the programme in which CIL help select जो अटल थिंकरिंग लैब्स है स्कूल्स वगैरह में जो अटल थिंकरिंग लैब्स आपको पता है कि खोली गई हैं अभी जो, ताकि वहाँ पे क्या है इनोवेशन को बढ़ावा दिया जा सके। तो उसके लिए क्या है एक दोनों ने पार्टनरशिप की है कि जो conduct teacher training sessions to student, तो क्या उसमें जो टीचर्स वगैरह की भी ट्रेनिंग की जाएगी कि काफ़ी कैसे आप जो मतलब इनोवेशन को बढ़ावा दे सकते हैं। तो जो कोल इंडिया लिमिटेड है उसका हेडक्वार्टर है कोलकाता वेस्ट बंगाल में, चेयरमैन एंड MD है प्रमोद अग्रवाल। और जो नीति आयोग है, नीति आयोग के हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, चेयरपर्सन इसके जो प्रधानमंत्री जी होते हैं अभी नरेंद्र मोदी जी हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं जो इसके CEO हैं वो है अमिताभ कांत, और जो वाइस चेयरपर्सन है वो है राजीव कुमार। नेक्स्ट न्यूज़ है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट ऑफ 15,187.50 करोड़ जो 15th finance commission ने ग्रांट किया था रूरल लोकल बॉडीज़ को, उसमें क्या कर दी गई है, उसकी रिलीज कर दी गई है। तो जो ये कितनी अमाउंट रिलीज की गई है, 15,187.50 करोड़ की जो अमाउंट है वो रिलीज की गई है 15th finance commission के अंतर्गत जो ग्रांट की गई थी रूरल लोकल बॉडीज़ के लिए। तो इसमें क्या है देख लेते हैं एक बार। जो 15th finance commission है उसने अपनी जो रिपोर्ट वगैरह है, इंटरिम रिपोर्ट, उस फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए गवर्नमेंट को सबमिट कर दी है और गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट भी कर लिया है इसकी रिकमेंडेशन वगैरह को। किसके रिस्पेक्ट में, जो रूरल लोकल बॉडीज़ है उसके रिस्पेक्ट में की जो डिमांड वगैरह है इसकी जो रिपोर्ट में दिया गया है इनके जो उसको रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट कर लिया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। और जो कमीशन है उसने रिकमेंड किया था कि जो 60,750 करोड़ का मतलब क्या है एक तरह से जो एलोकेशन वगैरह आपको देना पड़ेगा, देना होगा, ताकि जो रीजन ये रूरल लोकल बॉडीज़ है उनका विकास और डेवलपमेंट वगैरह में क्या कर सकें, हेल्प कर सके। तो इन्होंने टोटल जो अमाउंट वो बताई थी वो थी 60,750 करोड़ रुपए की for the period of 2020-21 के लिए for RRLBs which is the highest ever allocation made by finance commission in any single year. तो ये अब तक की जो भी फाइनेंस कमीशन के द्वारा रिकमेंडेशन की गई है, एलोकेशन की गई है, उसमें अभी तक की ये सबसे ज़्यादा अमाउंट है। तो इसका जो पहला किस्त है 15,187.50 करोड़ की, वो जो गवर्नमेंट ने वो क्या कर दी है, एलोकेट कर दी है अभी जारी कर दी है। तो 17 जून 2020 को मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने, फाइनेंस मिनिस्ट्री ने क्या कर दिया है, रिलीज कर दी first instalment of 15,187 crore as grant in aid. तो ये क्या है कि ग्रांट इन एड है, यानी कि एक सहायता के लिए क्या दी गई है, ग्रांट दी गई है in respect of 2.63 lakh RLBs located in 28 states. तो क्या है कि जो टोटल कितनी RLBs हैं, जो रूरल क्या है लोकल बॉडीज़ हैं, वो है 2.63 लाख बॉडीज़ हैं। तो उनके लिए 15,187.50 करोड़ की जो अमाउंट है वो अलॉट की गई है। तो this grant in aid forms part of the untied grant as recommended by जो 15th finance commission है उसके द्वारा जो की गई थी, उसका क्या है, एक उसका एक पार्ट है एक तरह से क्या है, तो जो लोकल स्पेसिफिक फेल्ट है, जो मतलब लोकल जो RLBs हैं उनकी नीड्स के हिसाब से क्या है जो ये एलोकेट वगैरह की गई है। तो ये उसी का एक पार्ट है जो टोटल अमाउंट इन्होंने 60,000 करोड़ की इन्होंने बताई थी कि इतनी आपको रिकमेंड की थी, इतनी आपको करनी चाहिए। तो नेक्स्ट इसमें क्या कह रहा है कि जो अदर इंस्टॉलमेंट है 15,187 करोड़ की, वो RLB के लिए is expected to release shortly by the ministry of finance. तो ये भी अगली जो किस्त है 15,187.50 करोड़ की ही, वो अगले कुछ टाइम में ही जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है वो रिलीज कर सकती है। तो फाइनेंस मिनिस्टर है जो यूनियन मिनिस्टर निर्मला सीतारमन, और उनकी हेल्प के लिए जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट बनाए गए हैं वो है अनुराग सिंह ठाकुर। तो इसमें 5 डिपार्टमेंट आते हैं मिनिस्ट्री, फाइनेंस मिनिस्ट्री में, department of economic affairs, department of expenditure, department of revenue, department of investment and public asset management, और जो लास्ट है वो है डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज। तो नेक्स्ट न्यूज़ बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है IIT Delhi से रिलेटेड। IIT Delhi ने यूनाइटेड नेशन जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है UNWFP, उसके साथ क्या किया है, पार्टनरशिप की है एक तरह से, और उन्होंने ऑफर किया है कि रिसर्च बेस्ड सॉल्यूशन ताकि स्टोरेज के ऊपर सप्लाई ऑफ फूड ग्रेन्स, तो इससे रिलेटेड जो भी रिसर्च वगैरह बेस्ड सॉल्यूशन वगैरह निकाले जा सकते हैं वो IIT जो दिल्ली है वो निकालेगी। तो जो UNWFP है उसके साथ पार्टनरशिप कर ली है IIT Delhi ने, ताकि जो स्टेट और नेशनल गवर्नमेंट है उनको जो मतलब जो फूड है और जो न्यूट्रिशन है उसको सिक्योरिटी को हासिल करने के लिए क्या कर सके, जो IIT Delhi है वो हेल्प कर सके, और जो उसके साथ साथ WFP भी क्या करेगी, हेल्प करेगी। तो जो ओवरऑल ऑब्जेक्टिव है इस पार्टनरशिप का वो है कि जो advance analytic and operation research, तो एडवांस रिसर्च की हेल्प से क्या कर सके, एक प्रैक्टिकल सॉल्यूशन निकाल सके जो लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी में काम आए, जो प्लानिंग है एक तरह से कि जो स्टोरेज है उसके फूड की, फूड ग्रेन्स की स्टोरेज है उसके और उनकी मूवमेंट वगैरह है उसके, तो कौन सी मूव जो एजेंसीज हैं वो इनको मूवमेंट वगैरह करती हैं इनकी, तो FCI है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। तो अनाज के जैसे कि जो अनाज है उसके ख़रीद के लिए, भंडारण के लिए या फिर उसको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए जो भी स्ट्रेटेजिक प्लानिंग वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी, तो उसकी क्या है जो मतलब एक तरह से उसके लिए एडवांस सॉल्यूशन, एडवांस जो टेक्निकल है और जो मतलब टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन ऑपरेशन निकाल सके, तो उसके लिए क्या कि ये पार्टनरशिप की गई है। तो यूएन जो वर्ल्ड फूड पार्टनर वो है प्रोग्राम है एक तरह से, क्या है तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है। उसने क्या किया है कि जो उसका हेडक्वार्टर कहाँ है उसके बारे में जान लेते हैं एक बार। तो रोम इटली में है और इसमें कितने मेंबर हैं, 36 मेंबर हैं। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं इसके डेविड मुल्ड्रो बिजले और IIT Delhi के डायरेक्टर हैं वेलीपे रामगोपाल राव। नेक्स्ट न्यूज़ है सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड। सुप्रीम कोर्ट ने रिट पिटीशन के ऊपर कहा है कि जो रूल ऑफ लॉ इंडेक्स निकाला है उसके ऊपर उन्होंने कंसर्न जारी की है अपनी, जो मतलब रिट पिटीशन के खिलाफ जो उन्होंने रूल ऑफ लॉ इंडेक्स एक तरह से निकाला है उसके बारे में जान लेते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने asked the government to treat a writ petition for setting up expert panel to improve India's performance in rule of law index. तो ये रूल ऑफ लॉ इंडेक्स जो निकाला गया है, जो मतलब किसके द्वारा निकाला गया है इसके बारे में भी जान लेते हैं। It was ranked 69th, India की रैंक जो आई थी, तो ये rule of law index WJP के द्वारा लॉन्च किया गया था, इसमें 69th rank आई थी। तो जो रूल ऑफ लॉ इंडेक्स है उसमें क्या बताया गया है कि जो एक गवर्नमेंट उसके बिहाफ पे गवर्नमेंट को कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो रिट पिटीशन है उसको उसके लिए एक एक्सपर्ट पैनल वगैरह बनाया जाना चाहिए ताकि जो हमारी जो रैंकिंग वगैरह है, इंडिया की परफॉर्मेंस है रूल ऑफ लॉ इंडेक्स में, वो एक तरह से इम्प्रूव हो सके, इंक्रीज हो सके। As a representation and to decide further action within 6 month. तो इसके लिए जो गवर्नमेंट है उसको एक्शन लेने के लिए एक तरह से क्या दिया गया है, 6 मंथ का टाइम दिया गया है कि 6 मंथ के अंदर आप कोई ना कोई ऐसा सोल्यूशन निकालो जिससे कि मतलब रिट पिटीशन के जो जिस केस में है मतलब रिट पिटीशन की जो वैल्यू है उसकी वो बढ़ सके और इंडिया की इम्प्रूवमेंट भी उसमें क्या कर सके, परफॉर्मेंस बढ़ सके। तो India has never ranked among top 50 in the index but successive governments did not nothing to improve the international ranking. लेकिन क्या है कि जो मतलब इंडिया की रैंकिंग कभी भी टॉप 50 में नहीं आई है और जो सरकारें हैं उन्होंने भी कुछ खास काम नहीं किया है इसको इम्प्रूव करने के लिए। तो ये सब क्या है जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है और कहा है कि आप 6 महीने का टाइम देते हैं, कुछ इसके लिए कुछ एक्शन प्लान लेकर आइए। नेक्स्ट है banking एंड फाइनेंस से related news. Banking and finance में क्या है कि येस बैंक है उसने वो अफोर्ड प्लान के साथ मिलकर के जॉइंटली लॉन्च किया है को ब्रांडेड हेल्थ केयर कार्ड का, इसका नाम क्या है, स्वस्थ कार्ड। तो जो अफोर्ड प्लान है और येस बैंक है उन्होंने दोनों ने आपस में एक पार्टनरशिप में क्या किया है, एक ब्रांड लॉन्च किया है जिसका नाम है स्वस्थ कार्ड। तो इसमें क्या होगा, हेल्थ केयर कार्ड है एक तरह से। तो 21 जून को ही संडे को ये रिलीज किया गया था। तो येस बैंक जो लिमिटेड है उसने ज्वाइन किया है हाथ, दिल्ली बेस है ये जो फिनटेक कंपनी स्टार्टअप है एक तरह से अफोर्ड प्लान। तो लॉन्च किया first of its kind co branded health card, इसका नाम है Swasth card under Swasth programme from with the aim to enable family planning and manage their finances for the health care needs. तो मतलब जो हेल्थ केयर नीड्स वगैरह हैं या फिर फैमिली में जो इसके लिए हेल्थ के लिए जो प्लानिंग वगैरह होनी चाहिए उसके बेस पर क्या किया है, उसको अनेबल करने के लिए, उसको और ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए एक स्वस्थ कार्ड का लॉन्च किया गया है। तो इनका स्वस्थ प्रोग्राम है उसके अंतर्गत ये लॉन्च किया गया है स्वस्थ कार्ड।
तो कार्ड क्या है, card will have affordable recharges from 100 से लेकर के मैक्सिमम बैलेंस ऑफ 1 लाख। तो इसका जो कार्ड है इसका एक तरह से जैसे रिचार्ज होते हैं, मेट्रो कार्ड का आपने सुना होगा, तो मेट्रो कार्ड में क्या होता है, रिचार्ज होते हैं, तो वो रिचार्ज में से अमाउंट कटती जाती है जैसे जैसे आप उसको यूज़ करते हैं। तो उसी तरह से कार्ड के भी क्या अमाउंट होगी उसमें 100 से लेकर के आप 1 लाख रुपए तक का रिचार्ज कर सकते हैं। और उसको क्या होगा फिर जो मतलब जैसे कि आप सुविधाएँ लेंगे, जो हेल्थ केयर की सुविधाएँ हैं, तो उसमें आपकी अमाउंट वगैरह कट जाएगी जो खर्चे होंगे उस हिसाब से। And also have insurance cover होगा, कैशबैक बेनिफिट होंगे, access to loan facilities to IPD in patient department treatments. तो क्या है ये सब फैसिलिटीज़ उनको दी जाएंगी कि लोन वगैरह भी मिल सकेगा। अभी मान लो अगर आपका रिचार्ज खत्म हो गया है तो आप वहाँ से लोन वगैरह भी ले सकते हैं उसके लिए। और कैशबैक वगैरह भी आपको मान लो कोई दे दे कि भी आपने अगर ट्रीटमेंट इसकी यहाँ से करवाया तो आपको कैशबैक मिलेगा। और इसमें क्या होगा कि इससे क्या है कि इंश्योरेंस कवर भी साथ में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जो इनिशिएटिव लिया गया है स्मार्ट जो कार्ड का, एक तरह से जो क्या है कि स्वस्थ कार्ड का ये इनिशिएटिव लिया गया है येस बैंक और जो दिल्ली बेस्ड फिनटेक कंपनी है अफोर्ड प्लान, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो येस बैंक के बारे में जान लेते हैं। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। MD and CEO इसके Prashant Kumar, chief operating officer हैं अनीता पाई और टैगलाइन इसकी experience over expertise. Afford plan के बारे में जान लेते हैं। इसका जो लोकेशन नई दिल्ली में है और CEO इसके तेजबीर सिंह। नेक्स्ट है यूको बैंक से रिलेटेड। यूको बैंक ने टाई अप किया है 4 इंश्योरर के साथ। इंश्योरर का होते हैं जो इंश्योरेंस कंपनी होते हैं उनको इंश्योरर कहते हैं। To offer various insurance products. तो इन्होंने अलग अलग तरह के प्रोडक्ट निकालने के लिए इन्होंने पार्टनरशिप की है 4 इंश्योरेंस पार्टनर्स के साथ, इंश्योरेंस कंपनीज के साथ। तो यूनाइटेड कॉमर्शियल बैंक इसकी फुल फॉर्म है यूको बैंक की। तो जो 4 इंश्योरर है उनका नाम क्या क्या है, State Bank of India life insurance company, Oriental insurance company and Religare health insurance company, उसके साथ साथ तो Star Health and Allied insurance company. तो ये 4 कंपनीज हैं जिनके साथ इन्होंने पार्टनरशिप की है। तो यूको बैंक ने साइन किया है बैंक इंश्योरेंस। बैंक इंश्योरेंस क्या होता है कि banking सुविधाओं के साथ साथ आपको इंश्योरेंस की सुविधाएं भी एक ही प्लेटफॉर्म पे मिलती हैं, तो उसको बैंक इंश्योरेंस कहते हैं। भाई मतलब क्या है कि एक मतलब आपको बैंक में ही आपको इंश्योरेंस की सुविधा भी साथ में दे दी जाएगी। तो ये बैंक इंश्योरेंस जो पैक्ट है वो किसके साथ साइन किया गया है, SBI life insurance के साथ, to provide insurance solution to customers of UCO bank. तो यूको बैंक के जितने भी कस्टमर्स हैं उनको इंश्योरेंस फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा सके, तो इसके लिए बैंक इंश्योरेंस एक पैक्ट जारी किए जो साइन किया गया है SBI life insurance के साथ यूको बैंक ने साइन किया है। और at its 3086 branches spread across the country. तो ये काफ़ी जो इम्पोर्टेंट है, ये क्या पता है कि कितने जो ब्रांचेज हैं टोटल इसकी यूको बैंक की पूरे इंडिया में, तो वह 3086 टोटल ब्रांचेज हैं यूको बैंक की पूरे इंडिया में।
तो यूको बैंक का हेडक्वार्टर है कोलकाता, वेस्ट बंगाल और मैनेजिंग डायरेक्टर एंड CEO हैं इसके अतुल कुमार गोयल। तो SBI life insurance company के बारे में जान लेते हैं। हेडक्वार्टर इसका मुंबई महाराष्ट्र में और MD and CEO इसके महेश कुमार शर्मा। नेक्स्ट है अवार्ड एंड रिकॉग्निशन से रिलेटेड न्यूज़। तो इसमें है जो नोबेल प्राइज़ पा चुके हैं जो कौन है, अमर्त्य सेन। तो अमर्त्य सेन को नोबेल प्राइज़ मिला था, तो उन्होंने जीत लिया है 2020 का peace prize for the German book trade. तो जर्मन बुक ट्रेड था वो अनाउंस किया, उसके अवार्ड वगैरह भी अनाउंस किए गए हैं। तो उसमें जो 2020 पीस प्राइज़ है उसने किसको मिला है, वो अमर्त्य सेन को मिला है। ये इंडिया से हैं, तो इंडियन इकोनॉमिस्ट हैं। इकोनॉमिस्ट का मतलब क्या है कि अर्थशास्त्री हैं, ये फिलोसफर भी हैं साथ में और नोबेल प्राइज़ के विजेता भी हैं, नोबेल पुरस्कार विजेता है अमर्त्य कुमार सेन। ये 86 साल की उम्र है इनकी। तो इनको सिलेक्ट किया गया है 2020 पीस प्राइज़ के लिए by the board of trustees. तो जो बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ है peace prize for German book trade के लिए, तो उसके जो ट्रस्टीज़ हैं उनको उन्होंने क्या किया, इनको सिलेक्ट किया है 2020 के पीस प्राइज़ के लिए for his decades long work around issues of global justice. तो इन्होंने क्या है कि जो ग्लोबल जस्टिस है उसके ऊपर क्या किया है, इश्यूज रेज वगैरह किए हैं, आवाज़ उठाई है अपनी और उसके बारे में अपनी बुक्स वगैरह में लिखा है। तो ये पूरे मतलब क्या है कि इनका डेकेड्स लॉन्ग यानी कि दशकों पुराना, ये दशकों से चल रहा है इनका जो ये कार्य है, उसके लिए इनको इसकी प्रेज करने के लिए, उसके लिए इसकी तारीफ़ के लिए एक तरह से क्या है अवार्ड इनका मिला है इनको। He will be presented with the award by German publishers. तो जर्मन पब्लिशर्स के द्वारा क्या दिया जाएगा, इनको अवार्ड दिया जाएगा। एंड बुक सेलर, तो जर्मन पब्लिशर हैं और बुक सेलर हैं एसोसिएशन उनका, तो पूरा एक एसोसिएशन है जर्मन बुक सेलर्स का और जो पब्लिशर्स हैं उसका नाम क्या है, Borsen Verein in a ceremony that will take place on October 18, 2020। तो क्या है कि जो मतलब बोर्सन वेरिन है उसका जो मतलब एक तरह से जो जर्मन पब्लिशर और बुक सेलर का एसोसिएशन है, तो उसका वो सेरेमनी होगी एक 18 अक्टूबर को, उसमें दिया जाएगा। ये होगी जो सेरेमनी होगी वो होगी पोल्स्किर है जर्मनी में होगी, तो इसमें इनको अवार्ड दिया जाएगा। तो जर्मनी का कैपिटल है बर्लिन, करेंसी है यूरो और प्रेसिडेंट है फ्रैंक वाल्टर स्टेनमेरर। नेक्स्ट है अपॉइंटमेंट एंड रेजिग्नेशन से रिलेटेड न्यूज़। तो जो टाटा के नटराजन है, टाटा की कंपनी में जो अभी हैं हेड, तो नटराजन चंद्रशेखरन जो उनको री नॉमिनेट किया गया, दोबारा से नॉमिनेट किया गया है। जो part time non official director appoint किया गया है आरबीआई का जो सेंट्रल बोर्ड है उसमें इनको अपॉइंट किया गया है। तो 21 जून को ये अपॉइंटमेंट हुई थी इनकी। एज पर जो आरबीआई की जो नोटिफिकेशन आई है उसमें इसको बताया गया है कि जो इनको चेयरमैन है of board of Tata Sons, तो टाटा सन्स जो का बोर्ड है उनके जो चेयरमैन है जनवरी 2017 से Natarajan Chandrasekaran has been renominated as a part time non official director of on RBI central board. तो आरबीआई का जो सेंट्रल बोर्ड है उसमें नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर के पोस्ट पर इनको अपॉइंट किया गया है। तो ये 2 साल के लिए इनकी अपॉइंटमेंट होगी फ्रॉम 3 मार्च 2022, मतलब जब तक भी कोई नया ऑर्डर नहीं आ जाता।
तो मतलब क्या है कि जो 2 साल के लिए इनकी अपॉइंटमेंट की गई है। तो इसमें क्या गया कि जो गवर्नमेंट हेड फर्स्ट पहले इनको कब नॉमिनेट किया गया था, तो डायरेक्टर ऑन RBI की पोस्ट पर, सेंट्रल बोर्ड की पोस्ट पर इनको नॉमिनेट किया गया था 4 साल के लिए, मार्च 4 2016 तक, मार्च 4 2016 से लेकर के। तो इसमें क्या था, जो मार्च 4 2016 से लेकर के 3 मार्च 2020 तक इनको पहले अपॉइंट किया गया था, तो आपको इनको इन्हीं को दोबारा रीअपॉइंट कर दिया गया है। तो सेंट्रल बोर्ड क्या है RBI का, तो RBI का जो अफेयर्स हैं वो govern by central board of director. तो एक सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है जो इसके RBI के अफेयर्स वगैरह देखता है। तो इसमें क्या है, शक्तिकांत दास जो अभी गवर्नर है, तो गवर्नर भी क्या होता है, उसमें एक मेंबर होता है, एक तरह से हेड होता है वहाँ का। तो board is appointed by government of India in line with respect जो RBI act है 1934, उसी के जो तर्ज पर क्या बनाया जाता है, उसी के आधार पर जो ये नियुक्त किया जाता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, जो बोर्ड है वो अपॉइंट किया जाता है। तो सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में 21 मेंबर होते हैं। करंटली RBI के सेंट्रल बोर्ड में 15 डायरेक्टर हैं, including governor and 3 deputy governor. तो क्या है कि एक गवर्नर हो गया, 3 डिप्टी गवर्नर हो गए और उसके अलावा क्या हो गए, 15 अभी डायरेक्टर हैं अभी। तो ये टोटल अमाउंट 21 होती है। अभी पोस्ट इसमें कितनी खाली है, तो 15, 16, 17, 18, 19, तो 2 पोस्ट अभी इसमें खाली हैं। एक पोस्ट है डिप्टी गवर्नर की, क्योंकि अभी आपको पता है कि 4 डिप्टी गवर्नर होते हैं, लेकिन अभी फिलहाल में अपॉइंटेड कितने हैं, सिर्फ 3 डिप्टी गवर्नर हैं। तो इसमें एक पोस्ट डिप्टी गवर्नर की खाली होगी और जो 15 डायरेक्टर अभी अपॉइंट किए गए हैं उसके अलावा एक पोस्ट और खाली है। तो RBI के बारे में हेडक्वार्टर उसका मुंबई महाराष्ट्र, गवर्नर है शक्तिकांत दास। नेक्स्ट न्यूज़ है IFTS से रिलेटेड, उन्होंने अपॉइंट किया है टी टाबी शंकर को as chairman and N Chandrasekaran N Rajendran as CEO। तो 22 जून की खबर है। 22 जून को Indian financial technology and allied services IFTAS ने क्या किया है, wholly owned subsidiary of Reserve Bank of India. तो RBI की ये पूरी तरह से क्या है, RBI की एक सब्सिडरी है, RBI इसको पूरी तरह से मालिक है इसका। तो उन्होंने अपॉइंट किया है टी रविशंकर को एज चेयरमैन और डॉक्टर एन राजेंद्रन को चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी कि CEO, effective from 15 मई 2020 से लेकर के एंड 27 मई 2020 रिस्पेक्टिवली। तो जो टी रविशंकर है उनको 15 मई से अपॉइंट किया गया है और 27 मई से अपॉइंट किया गया है CEO जो एन राजेंद्रन है। तो इफ्टास के चेयरमैन टी रविशंकर हो गए हैं, CEO N Rajendran हो गए हैं, हेडक्वार्टर इसका मुंबई महाराष्ट्र में। नेक्स्ट न्यूज़ है साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। तो इसरो को पेटेंट मिल गया for liquid cooling and heating garment for astronauts. तो एस्ट्रोनॉट्स के लिए इन्होंने एक लिक्विड कूलिंग और हीटिंग गारमेंट, मतलब एक तरह से लिक्विड भी कूलिंग अगर जरूरत पड़ेगी तो कूलिंग कर सकेगा, और अगर मतलब कहीं ज़्यादा ठंड है तो वहाँ पे हीटिंग के लिए भी क्या कर सकेगा ये अपने आप जो एस्ट्रोनॉट्स के लिए जो बनाया गया है एक तरह से गारमेंट, तो वो क्या है कि अब इनको उसका इसरो को उसका पेटेंट मिल गया है। तो ISRO has initiated a 10,000 crore project Gaganyaan to send humans to space by 2020। तो क्या है कि जो ह्यूमन को स्पेस में पहुंचाने का काम करेगा इसरो करेगा, तो उसके लिए उन्होंने गगनयान एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया हुआ है। तो ये 2020 तक जो है इंडियंस को ह्यूमन में क्या ह्यूमन है जो इंडियंस ह्यूमन, तो एक तरह से एयरफोर्स के जो मेंबर होंगे एयरफोर्स के ऑफिसर्स होंगे इनको कहाँ भेजा जाएगा, एक तरह से स्पेस में भेजा जाएगा। और इसमें क्या है, 10,000 करोड़ का टोटल ये प्रोजेक्ट है। तो in accordance to which ISRO has received a patent for its liquid cooling and heating garment. तो LCHG के लिए क्या मिला है इनको, एक पेटेंट मिल चुका है इनका खुद का, कि भी आपसे इनका ऊपर इन्हीं का अधिकार होगा और कोई इसका ऊपर पेटेंट हासिल नहीं कर सकता। For astronauts to use in space for protection from hot and cold environment. तो क्या है कि गर्म और जो सर्द इन्वायरमेंट है, ठंडे इन्वायरमेंट है, उनसे बचाने के लिए जो गारमेंट बनाया गया है इसका पेटेंट इसरो को मिल चुका है। It is a close fitting long garment and use as a single light weight comfort inner wear over the which the flight suit is worn. तो जो फ्लाइट सूट है एक तरह से आप देखते होंगे कि उसमें वो मतलब पहनते हैं वाइट सा कलर का, वाइट कलर का पहनते हैं जो एस्ट्रोनॉट्स जाते हैं बाहर, तो उसके नीचे ये अंडरगारमेंट की तरह पहना जाएगा। और इसमें क्या होगा कि कूलिंग और हीटिंग की फैसिलिटी मिलेगी भी इन्वायरमेंट के हिसाब से। अगर कोल्ड इन्वायरमेंट है तो हीटिंग की फैसिलिटी मिल जाएगी, तो बॉडी को गर्म रख सकेंगे, और अगर हॉट इन्वायरमेंट है तो उसमें थोड़ी जैसे AC की तरह कूलिंग कर सकेंगे और ठंडा अपने शरीर को रख सकेंगे। It is designed according to specifications filed by organization with the patent office in 2016। तो ये 2016 में क्या गया था, जो पेटेंट कार्यालय के संगठन द्वारा जो निर्देश वगैरह दिए गए हैं उसके हिसाब से ही इनको बनाया गया है। तो इसरो का हेडक्वार्टर है बेंगलोर में, कर्नाटका में, और चेयरमैन है डॉक्टर के सिवान। तो नेक्स्ट न्यूज़ बढ़ते हैं ओबिचुरी के रिलेटेड। ओबिचुरी का मतलब क्या है, देहांत किसका हो गया। तो वीर चक्र अवार्डी थे। वीर चक्र अवार्डी कौन थे? मेजर जनरल लक्ष्मण सिंह लहल, उनका देहांत हो गया 97 साल की उम्र में। तो 20 जून को उनको देहांत हुआ था। वीर चक्र अवार्डी हैं वो, वीर चक्र उनको मिला हुआ है। तो ये रिटायर्ड थे, मेजर जनरल पोस्ट से रिटायर्ड थे लक्ष्मण सिंह लहल, उनका देहांत हो गया 97 साल की उम्र में दिल्ली में। उनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था होशियारपुर पंजाब में। की पॉइंट जान लेते हैं उनसे रिलेटेड। तो क्या है कि he was one of the veteran who took part in the war of both. तो इन्होंने 1948 और 1971 का दोनों के वार लड़े हैं पाकिस्तान के खिलाफ। He received Vir Chakra third highest जो गैलेंट्री अवार्ड है पूरे जो मतलब इंडिया में, for his role in forward observer as in the 15th para brigade. तो पैरा ब्रिगेड 50th para brigade में जो पोस्टेड थे और 21 पोस्ट पर पोस्टेड थे फॉरवर्ड ऑब्जर्वर की पोस्ट पर। तो इनके जो रोल की वजह से इनको क्या मिला है, जो मतलब उसमें युद्ध में इन्होंने जो रोल अपना निभाया है एक वीरता के साथ, तो इनको वीर चक्र की जो वो है अवार्ड दिया गया था। He authored missed opportunities a comprehensive book on 1965 Indo Pak war. तो इन्होंने इंडो पाक के 1965 का जो इंडो पाक वार हुआ था उसके ऊपर बुक भी लिखी है जिसका नाम है मिस्ड अपॉर्चुनिटीज़। नेक्स्ट न्यूज़ है बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड। जो अमीश त्रिपाठी हैं, अमीश त्रिपाठी का आपने नाम सुना होगा, काफ़ी अच्छे राइटर हैं। उन्होंने एक बुक रिलीज किया the legend of Suheldev the king who saved India. तो ये बुक है, इनका नाम, बुक का नाम है। तो जो बेस्ट सेलिंग ऑथर है, एक तरह से डायरेक्टर है नेहरू सेंटर के, नेहरू सेंटर इन्होंने लंदन में खोला है। 2019 में इन्होंने सेंटर खोला था अमीश त्रिपाठी ने। तो इन्होंने अपनी फिक्शन बुक रिलीज़ की है नई, legend of Suheldev king of who saved India. तो बुक is published by, जो पब्लिशर कौन है बुक के, वेस्टलैंड पब्लिकेशंस प्राइवेट लिमिटेड। तो ये भी काफ़ी जो क्या है इंपॉर्टेंट नाम है कि किसने ये बुक को पब्लिश किया है, तो ये भी पूछ सकते हैं सीधा, आपको बुक का नाम बता करके सीधा ये पूछ लेंगे कि पब्लिशर कौन है, इसका पब्लिशर का नाम बताइए। तो एसेंस ऑफ the book, मतलब बुक के बारे में जाना है। बुक क्या है कि book is about a Indian king Suheldev who struggles to defend his homeland. तो क्या है कि जो सुहेलदेव एक राजा था, इंडियन राजा था, उसके बारे में बताया गया कि उसकी स्ट्रगल की कैसे उसने जो अपनी धरती है, अपनी मातृभूमि की रक्षा करने के लिए संघर्ष करते हैं, ज़बरदस्त व्यक्तिगत बलिदान देते हैं और जो शानदार नेतृत्व दिखाते हुए देश में हर किसी को उनके धर्म, जाति, क्षेत्र या समाज में स्थिति के बावजूद एकजुट करते हैं। तो मतलब क्या है कि आपको पता है कि पहले से ही हमारा देश एक डाइवर्सिटी आती है, काफ़ी डाइवर्सिटी हमारे देश में, अलग अलग धर्म जाति के लोग रहते हैं। तो क्या है कि सबको एकजुट कर करके और क्या करना, यूनाइट करना, ये काम इन्होंने किया था। तो इस बुक के क्या है, इसका आइडिया क्या है कि to bring national awareness about the ignored pages of Indian history. तो कि क्या कुछ मतलब जो भारतीय इतिहास के कुछ पन्ने हैं, कुछ एक तरह से जो मतलब जो हम कुछ किस्से हैं एक तरह से जो क्या है आगे नहीं आ पाते हैं, लोगों की तरफ नहीं पहुंच पाते हैं, और उनके खिलाफ क्या कर रहे हैं, अवेयरनेस फैलाने के लिए कि भी ये भी कुछ किस्से थे, ये भी कुछ राजा महाराजा थे जिन्होंने ऐसे अद्भुत कार्य किए थे, तो उनको उजागर करने के लिए ये बुक लाई गई है। मेन इसका उद्देश्य यही है। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट डेज। तो 23 जून को इंटरनेशनल ओलंपिक डे है। तो फर्स्ट ओलंपिक गेम कब हेल्ड हुए थे? एथेंस में 6 से लेकर के 15 अप्रैल 1896 के बीच में पहले ओलंपिक गेम, जो अभी नए ओलंपिक गेम है वो बनाए गए थे। तो इसमें 14 कंट्रीज पार्टिसिपेट की गई थी। तो इसमें क्या है, ओलंपिक डे अभी इंट्रोड्यूस किया गया था 1948 को, to commemorate the birth of modern Olympic Games on 23 June 1994। तो क्या है कि 1894 में जो 23 जून थी उसमें ये जो ओलंपिक गेम है उसके लिए पहली मीटिंग वगैरह बुलाई गई थी। और जो पहले ओलंपिक गेम है वो एथेंस में, ग्रीस में 6 से लेकर के 15 अप्रैल 1896 को ऑर्गेनाइज किए गए थे। तो ये सोरबोने इन पेरिस में क्या गई थी, ये मीटिंग बुलाई गई थी एक तरह से। तो इसको इसी को कमेमोरेट करने के लिए, इसको यादगार बनाने के लिए ये जो 1948 से लेकर के ओलंपिक डे हर साल 23 जून को ही मनाया जाता है। तो first Olympic day was celebrated on 23 June 1948 by 9th National Olympic Committee NOC। तो NOC है, 9th NOC थी जो नेशनल ओलंपिक कमेटी थी, उसने जो 23 जून 1948 को पहला ओलंपिक डे मनाया था। तो 23 जून को इंटरनेशनल विडो डे भी होता है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस। तो इसमें क्या होता है कि जो हर साल ये मनाया जाता है, तो जो इश्यूज वगैरह हैं जो विडोज़ के और उनके बच्चों को फेस करने पड़ते हैं, उनके मतलब जो पति है उनके देहांत के बाद, तो उनको उजागर करने के लिए, लोगों तक पहुंचाने के लिए क्या बनाया गया है, ये जो इस वर्ल्ड विडो डे है, इंटरनेशनल विडो डे है, वो मनाया जाता है। तो यूनाइटेड नेशन के द्वारा ये मनाया जाता है। तो यूनाइटेड नेशन का मतलब मकसद क्या था कि जो मतलब विधवाओं के अनुभव हैं उनको एक तरह से उनकी ओर ध्यान आकर्षित करने के लिए और उन्हें उस समय अद्वितीय सहायता प्रदान करने के लिए कि मतलब जब मान लो कोई लेडीज़ है वो विधवा हो जाती है तो उसको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है, काफ़ी सारे दुख होते हैं, फिजिकली भी होते हैं, मेंटली भी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो उन सब से लड़ने के लिए क्या है, उनको सहायता प्रदान करने के लिए ये दिन एक तरह से मनाया जाता है। तो ये लुम्बा फाउंडेशन के द्वारा बनाया जाता है। ये उन्होंने इनिशिएट किया था इंटरनेशनल विडोज डे 2005 में इन्होंने इनिशिएट किया था। और जो लुम्बा है उनके अकॉर्डिंग जो women in various countries experience great hardship after their husband die. तो मतलब जो उनके अनुसार कि मतलब जब उनके पति की देहांत हो जाती है तो वुमेन्स को काफ़ी सारी जो मुसीबतों का सामना करना पड़ता है सभी देशों में, अलग अलग देशों में। तो उसके लिए उनको क्या है कि उन्होंने ये वर्ल्ड डे जो विडो डे है, इंटरनेशनल विडो डे, ये मनाना शुरू किया है 2005 में। They are not looked by NGOs, government also societies curse them. तो क्या है कि उनके जो सरकारें हैं या फिर NGO वगैरह हैं वो भी लुक आफ्टर नहीं करती हैं, उनकी टेक केयर नहीं करती हैं। और जो सरकार, जो मतलब जो गवर्नमेंट है, सोसाइटी है, वो भी उनको क्या है कर्ज करती है, एक तरह से ताना मारती हैं, अभिशाप देते हैं एक तरह से। तो जो मतलब 23 जून 2010 को क्या है कि it was officially recognized in the United Nations General Assembly. तो क्या है कि पहले तो सिर्फ ये जो लुम्बा फाउंडेशन है ये मनाता था 2005 से लेकर के, तो 2010 में 23 जून को क्या कर लिया था, इसको मतलब ऑफिशियली रिकॉग्नाइज कर लिया था यूएन जो जनरल असेंबली है उसके द्वारा। तो ये लुम्बा फाउंडेशन जो है ये एक लुम्बा है महिला जिसका नाम लुम्बा है, तो उन्होंने इसको एक तरह से शुरू किया था उनके फाउंडेशन के द्वारा। तो जो उनकी मदर है वो विधवा हुई थी, तो उसके बाद इन्होंने शुरू किया था कि उसके प्रॉब्लम्स वगैरह को देख करके कि क्या क्या प्रॉब्लम्स एक विधवा को यह उठानी पड़ती हैं। तो नेक्स्ट है United Nation public service day, तो 23 जून को मनाया जाता है ये भी। तो ये 23 जून को मनाया जाता है हर साल to highlight the contribution of public services in the development process. तो जो पब्लिक सर्विस है एक तरह से क्या है, जो सार्वजनिक सेवा है उसको, उसकी वजह से जो विकास कार्य होते हैं, एक तरह से डेवलपमेंट प्रोसेस होती है किसी देश के लिए, किसी पूरे वर्ल्ड के लिए, तो उसको एक तरह से प्रेज करने के लिए, हाईलाइट करने के लिए ये डे मनाया जाता है। And to value public service to the community. तो मतलब पब्लिक सर्विस की सार्वजनिक सेवा है जो, उसकी वैल्यू लोगों तक पहुंचाई जा सके, लोगों को समझाई जा सके, इसके लिए ये डे मनाया जाता है। तो 20 दिसंबर 2002 को ये जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है उसने 23 जून को पब्लिक सर्विस डे मनाने की घोषणा की थी। तो ये 20 दिसंबर 2002 को की गई थी और 23 जून यानी कि 2001 से ही क्या कर दिया गया था, 2003 से ये मनाना शुरू कर लिया गया था। नेक्स्ट आज की लास्ट न्यूज़ है, स्टेट न्यूज़ है। राजस्थान ने साइन किया है पैक्ट विद पावर ग्रिड। तो पावर ग्रिड एंड EDCIL के साथ ये एक तरह से पैक्ट है, एक समझौता है, वो साइन किया गया है to set up smart classroom in 100 school. तो 100 स्कूलों में स्मार्ट क्लासरूम एक तरह से सेटअप करेंगे। तो राजस्थान के एजुकेशन मिनिस्टर कौन है, जो गोविंद सिंह डोटासरा है उन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है कि जो राजस्थान गवर्नमेंट है उसने साइन किया है tripartite agreement. Tripartite agreement का क्या होता है कि इसमें तीन पार्टियाँ शामिल हों, तो इसमें तीन पार्टियाँ कौन सी कौन सी शामिल हैं? एक तो राजस्थान गवर्नमेंट, सेकंड है power grid corporation of India और थर्ड है जो एजुकेशनल कंसल्टेंट इंडिया लिमिटेड है, यानी EDCIL है। तो इन तीनों पार्टियों के आपस में क्या है, ये एग्रीमेंट हुआ है, साइन हुए हैं। तो to set up smart classroom in 100 school with a cost of ₹1.85 crore, तो 1.85 करोड़ की जो अमाउंट है उससे ये 100 स्कूलों में स्मार्ट क्लासरूम सेटअप किए जाएंगे। तो e content syllabus will be available for student from class 1 to 12। तो ई कंटेंट यानी कि एक तरह से ऑनलाइन ही के जो कंटेंट है वो मिलेगा लोग बच्चों को, क्लास 1 से लेकर के 12वीं क्लास तक के बच्चों को। In each school 4 teachers will be train to teach in the smart classroom. तो हर स्कूल में 4 जो टीचर्स हैं उनको क्या किया जाएगा, ट्रेन किया जाएगा ताकि वो स्मार्ट क्लासरूम में पढ़ा सकें। तो पावर ग्रिड के बारे में जाते हैं, इसका हेडक्वार्टर है गुरुग्राम हरियाणा में। इसके जो चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं वो हैं कंदीकुप्पा के श्रीकांत। और जो EDCIL है उसका हेडक्वार्टर है, हेड ऑफिस है नोएडा में, उत्तर प्रदेश में। चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर इसके मनोज कुमार। राजस्थान की कैपिटल है जयपुर। चीफ मिनिस्टर है अशोक गहलोत और गवर्नर है कलराज मिश्रा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, आज के लेक्चर में इतना ही पढ़ते हैं। कल हम नेक्स्ट देखेंगे 24 जून की जो currentaffairs है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि जो चैनल से जुड़ी हुई अपडेट्स हैं, जितने भी अपडेट्स हैं चैनल से, हमारी जो पॉलिटिकल लेक्चर हैं, currentaffairs के लेक्चर हैं जो हमारे सर लेते हैं, अक्षय सर लेते हैं, हिस्ट्री के लेक्चर हो गए एक तरह से, या फिर मतलब जो मैथ के लेक्चर हैं, फिजिक्स के लेक्चर हैं, तो उन सब के बारे में आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को हिट कर सकते हैं। तो thank you, आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.